जय श्री राम, जय हनुमान मित्रों, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मित्रों, आज हम बात करने वाले हैं चंद्र ग्रहण के बारे में। मित्रों, साल का आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने वाला है। यह चंद्र ग्रहण भयंकर चंद्र ग्रहण है, जिससे सूर्य, मंगल, बुध की युक्ति सूतक काल का सही समय और छह छह राशियों पर इसका किस प्रकार से असर पड़ेगा कौन कौन सी राशि पर आपके लिए भारी रहेंगे। यह नवंबर माह में पड़ने वाला साल का आखिरी चंद्र ग्रहण इन छह राशियों को पड़ सकता है। खुशियों का अंबार तथा छह राशियों पर पड़ेगा कुछ मुसीबतों की पहाड़ टूटने वाली है। तो वह कौन कौन सी बातें हैं जिसे जानना आपके लिए खास रहेंगे। बस आप वीडियो के आखिरी तक बने रहें, आपको राशियों के प्रत्येक बात को बतलाएँगे, तो आप वीडियो के आखिरी तक बने रहें। वीडियो अगर आपको अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्र ग्रहण को एक विशेष घटना के रूप में देखा जाता है। वहीं पौराणिक ग्रंथों के अनुसार जब भी आकाश में चंद्र ग्रहण होता है तो उसका पूरा प्रभाव पृथ्वी पर पड़ता है। यही नहीं, किसी भी ग्रहण का असर सभी राशियों पर जरूर पड़ता है। तथा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार वर्ष 2022 में चार ग्रहण हैं, जिसमें दो चंद्र ग्रहण और दो सूर्य ग्रहण। अब तक पहला सूर्य और चंद्र ग्रहण लग चुका है, तो इसी क्रम में अब दूसरा और आखिरी चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने जा रहा है। मित्रों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार मेष राशि वाले जातकों का साल के आखिरी सूर्य ग्रहण का प्रभाव मेष राशि के लिए नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। इसके साथ ही मेष राशि को धन हानि के साथ कुछ स्वास्थ्य समस्या का सामना करना पड़ सकता है। यह चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण आपके जीवन में कुछ नुकसान लेकर आएँगे तथा वृषभ राशि वाले जातकों के लिए भी कुछ अच्छा नहीं कहा जा सकता। वृषभ राशि वाले जातकों के लिए चंद्र ग्रहण मिले जुले प्रभाव लाएँगे। जहां इस राशि को धन के संकेत मिल रहे हैं तो वहीं शिक्षा के लिए नकारात्मक प्रभाव भी हो सकते हैं। जिन लोगों के प्रतियोगी परीक्षा में हिस्सा लिया है उन्हें असफलता का सामना करना पड़ सकता है। तथा मिथुन राशि के जातकों के लिए चंद्र ग्रहण शुभ संकेत दे रहा है। आपको धन लाभ हो सकता है और रुका हुआ धन वापस मिलने के योग हैं। चंद्र ग्रहण के प्रभाव से आपको एक अच्छी नौकरी भी मिल सकती है, जिससे आपकी प्रोन्नति हो सके। तथा कर्क राशि के लोगों के लिए साल का आखिरी चंद्र ग्रहण परेशानी से भरा रहेगा। इस राशि के लोगों को चंद्र ग्रहण के प्रभाव से नौकरी में कुछ समस्या हो सकती है और कर्क राशि वाले जातकों को इस चंद्र ग्रहण के प्रभाव से स्वास्थ्य समस्या से भी जूझ सकती हैं तथा सिंह राशि वाले जातकों को चंद्र ग्रहण के प्रभाव से वैवाहिक और प्रेम संबंध मज़बूत होने के संकेत मिल रहे हैं। किसी जगह शादी की बात चल रही है तो आज शादी जल्द से जल्द हो सकती है तथा कन्या राशि वाले जातकों के लिए चंद्र ग्रहण मिले जुले प्रभाव देने वाला है, जहाँ इन लोगों को नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है, वहीं परिवार के लोगों से मतभेद होने के संकेत मिल रहे हैं। एक शुभ संकेत के रूप में इस राशि वाले का नया घर खरीदने का योग बन रहा है तथा तुला राशि वाले जातकों को इन इन चंद्र ग्रहण में आर्थिक हानि होने के संकेत हैं। यदि आप पैसे सोच समझ कर नहीं खर्च करेंगे तो बड़ा नुकसान हो सकता है तथा वृश्चिक राशि वाले जातकों का आखिरी चंद्र ग्रहण शुभ हो सकता है। आपको संतान सुख मिलने के योग हैं या संतान के लिए कोई अच्छी खबर मिल सकती है तथा धनुराशि वाले जातकों को चंद्र ग्रहण के प्रभाव से नौकरी में उतार चढ़ाव देखने को पड़ सकता है। अपने वरिष्ठ से बचकर रहें और सहकर्मियों के साथ अच्छे संबंध बनाएँ तथा मकर राशि वाले जातकों को चंद्र ग्रहण के प्रभाव से मान सम्मान में बढ़ोतरी मिलने के योग हैं। आप कोई नया वाहन खरीद सकते हैं और कोई नई जिम्मेवारी उठा सकते हैं तथा कुंभ राशि वाले जातकों के लिए साल का आखिरी चंद्र ग्रहण शुभ संकेत दे रहा है। आपके मान सम्मान में वृद्धि होगी और कोई नई जिम्मेवारी मिल सकती है। आपके परिवार के साथ संबंध मधुर होंगे। यदि आप शादी के लिए रिश्ता देख रहे हैं तो जीवन साथी की तलाश पूरी होगी तथा मीन राशि वाले जातकों को सेहत से लेकर समेत सचेत रहने की आवश्यकता है। खान पान की आदत पर भी ध्यान देने की आवश्यकताएँ हैं। धन हानि से बचने के लिए पैसे सोच समझ कर खर्च करने होंगे। मित्रों, इस प्रकार से इन छह राशियों वालों जातकों का कुछ अच्छा तो कुछ खराब रहने वाले हैं। तो मित्रों, इससे मिला जुला असर देखने को मिल रहा है। मित्रों, यह चंद्र ग्रहण आपके लिए बेहद खास है, इसलिए आपके जीवन में इस चंद्र ग्रहण का क्या महत्व है आपको वह सारी इस वीडियो में मिल चुकी है। आप और भी आने आगे वाले वीडियो को देखें, आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा और काफ़ी लाभ की प्राप्ति होगी। आपका दिन और भी ज़्यादा सुंदर और सफल बने। जय माँ लक्ष्मी, जय माँ दुर्गा।